जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सभी प्रकार की सड़कों का अच्छी स्थिति में रखरखाव सरकार की प्राथमिकता है, लेकिन कानपुर की सड़कें देखकर ऐसा लगता नहीं है। बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 9 सितंबर को सभी विभागों को सड़कों की मरम्मत अभियान मोड में करने का निर्देश के साथ साथ शहर के डीएम और कमिश्नर को यह सुनिश्चित करने के भी निर्देश दिए थे कि सभी सड़कों की समय पर मरम्मत की जाए और सभी सड़कों को गड्ढा मुक्त किया जाए। जमीनी स्थिति का आकलन करने और कार्य प्रगति को देखने के लिए मंडलायुक्त राजशेखर ने कानपुर शहर में पीडब्ल्यूडी की कुछ प्रमुख सड़कों का औचक निरीक्षण किया। आपको बता दें कि आयुक्त ने मुख्य अभियंता पीडब्ल्यूडी को सभी पीडब्ल्यूडी के सड़क मरम्मत कार्यों को 30 अक्टूबर तक पूरा करने के निर्देश दिए हैं। साथ ही उन्होंने जनहित में व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया है, जिस पर केवल व्हाट्सएप संदेश विवरण के साथ फोटो और वीडियो भेजने के लिए जनता के लिए अपनी शिकायतें या सड़क मरम्मत कार्यों के बारे में सुझाव दर्ज करने के लिए उपयोग किया जाएगा। ये नंबर 15 अक्टूबर से शासकीय कार्य दिनों में सुबह 10 बजे से 5 बजे तक काम करेगा। हेल्पलाइन से प्राप्त शिकायतों, सूचनाओं और सुझावों को अग्रेषित किया जाएगा और साप्ताहिक आधार पर उनका पालन किया जाएगा।
ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए देखते रहिए news plus. News plus 24x7 channel को सब्सक्राइब करें, अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाएं।